मजाक कर रहा हूँ, रिश्ते में तो हम डॉक्टर लगते हैं, नाम है माइकल morbius.
सोनी से spider-man यूनिवर्स अब बवाल में घुसता जा रहा है। ये लोग तो बहुत ही कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं मगर बता नहीं रहे हैं। वेनम में spider-man दिखता है, morbius में दिख रहा है और एमसीयू के बाकी विलेंस भी नजर आ रहे हैं, मगर अभी भी कोई भी एक यूनिवर्स को कंफर्म नहीं किया गया है। यहाँ पे morbius की कहानी सोनी से spider-man यूनिवर्स को और भी ज्यादा कॉन्फ्लिक्टेड नजर आ रही है। लोग परेशान है कि ये है किस यूनिवर्स का, एमसीयू का है, वेनम का है, the amazing spider-man का है या फिर अपना ये अलग यूनिवर्स चला रहा है। ठीक जैसा अपन को इतना सारा spider-man वाला ईस्टर एग देखने को मिला था कि कहीं ये रेमी की यूनिवर्स तो बिलोंग नहीं करता है। तो चलिए इन्हीं सारी सबूतों और जवाबों का विश्लेषण करते हुए सोनी की कौन सी बात कितना सच है उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले अपने गर्मा गर्म ताजा तौर से वेनम की बात कर लेते हैं। ट्रेलर में टोटल 2 बार इसका मेंशन हुआ है। पहले तो भाई इस क्राइम सीन के दौरान में दोनों डिटेक्टिव सैन फ्रांसिस्को वाले केस की बात कर रहे होते हैं और सैन फ्रांसिस्को में कौन रहता है, अपना वेनम। उसके बाद ट्रेलर के एंड होते होते morbius खुद ही मजाक में अपने आप को वेनम की कह के इंट्रोड्यूस करता है, which means कि गुरु की भाई डॉक्टर साहब को वेनम के बारे में पता है। लेकिन भाई अपन ने वेनम 2 के पोस्ट में ही जैसा देखा था, वेनम तो अब टॉम हॉलैंड के यूनिवर्स में ट्रांसपोर्ट हो चुका है, तो अब बवाल किस चीज का? मींस की केस ऐसा भी हो सकता है कि डॉक्टर साहब की भी कहानी के बीच में ही वो ट्रांसपोर्ट हो जाए और तब जाके वो माइकल कीटन वाले वल्चर से मिल पाएंगे, क्योंकि इस spider-man वाले सीन में morbius जेल वाले कपड़ों में है और वल्चर से भी वो तभी मिल पाएंगे जब वो जेल में होगा, या फिर बाद में फिर भी जो भी जेल तोड़ के भागने वाला बकचोदी हो वो तो बात अलग है, मगर जब ये एमसीयू में है माइकल कीटन वाले वल्चर के साथ तो भाई spider-man भी होगा। लेकिन यार ये पंचायत यहीं खत्म नहीं होती। नया वाला ट्रेलर अपने ऑस्कॉप का भी मेंशन देता है और ऑस्कॉप रेमी और the amazing Spiderman दोनों में अपन को देखने को मिला था, लेकिन अभी के तौर पे ऑस्कॉप के सेठ जी नॉर्मन ऑसबॉर्न हमें नहीं देखने को मिले हैं अनटिल नो वे होम के ट्रेलर में। वो तो बस वहां पे भी एक पंपकिन बॉम्ब देखने को मिला था और बैकग्राउंड में हंस रहे थे। ये भी काफी स्ट्रॉन्ग रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं कि मल्टीवर्सल नो वे होम कहानी में रेमी की ट्रिलॉजी से ओरिजिनल विलियम डिफॉय अपन को देखने को मिलने वाले हैं। अब भाई फैन थ्योरीज तो ऐसे भी निकल के आ रही हैं कि भाई अपने एवेंजर्स टावर को होम कमिंग में भाई नॉर्मन साहब ने खरीद लिया था, मगर इस एंगल से बाजू में देख के लग तो नहीं रहा है कि ये किसी भी एंगल से एवेंजर्स टावर को रेनोवेट किया गया है, मगर thank God morbius trailer इस बात को तो कंफर्म कर देता है कि ऑसबॉर्न का ये कॉर्पोरेट जायंट इस यूनिवर्स में एग्जिस्ट करता है। अभी जैसे मार्वल का ये वेरिएंट ओरिएंट वाला लफड़ा चल रहा है, पॉसिबली इस यूनिवर्स का नॉर्मन अभी भी ग्रीन गॉब्लिन नहीं बना होगा, मगर वो तो पिक्चर ही डिटेल में बताएगी। फिर अपन को एक सीन में डेली ब्यूगल का न्यूज़पेपर नजर आता है, जहां इसका सीधा लिंक अपने वेनम मूवी से अपन जोड़ के देख सकते हैं, जहां वहां भी डेली ब्यूगल एक हार्ड कॉपी न्यूज़पेपर कंपनी थी और बहुत ही पॉपुलर पब्लिकेशन है, क्योंकि हर एक दूसरा बंदा इसी को पढ़ते हुए नजर आ रहा है। और ये न्यूज़पेपर का लोगो डिट्टो अपने 20 साल पुराने अपनी रेमी मूवी की तरह है। और इस सबूत के आधारों पर यह बात तो अपन कंफर्म कर ही सकते हैं कि भाई morbius यहां पे एमसीयू में नहीं है, क्योंकि भाई फार फ्रॉम होम के मिड क्रेडिट सीन के हिसाब से भाई एमसीयू का डेली ब्यूगल एक internet info news web show है, जिसे जे जोना जेमसन खुद ही होस्ट करते हैं।
Don't forget to like and subscribe.
लेकिन इसके अलावा भी न्यूज़पेपर में दो और डिटेल्स देखने को मिलती हैं अपन की राइनो और ब्लैक कैट के बारे में, जिसे देख के लगता है कि भाई इस यूनिवर्स में इनका भी काफी रहे में काफी टाइम हो चुका है और ये इतने बदनाम हो चुके हैं कि भाई न्यूज़पेपर में भी छपना चालू हो गए। लेकिन इसमें सिर्फ अपन को अभी राइनो ही देखने को मिला था the amazing Spiderman 2 movie में, ब्लैक कैट की एक टीम अप मूवी आने वाली थी, लेकिन सोनी ने सिल्वर और ब्लैक प्रोजेक्ट को होल्ड कर दिया क्योंकि पॉसिबली उस समय फीमेल सुपर हीरो मूवीज उतना पैसा नहीं कमा पा रही थी। पर यहाँ पे morbius ब्लैक कैट की सोलो मूवी सेटअप कर सकता है। उसके बाद ठीक जैसे कि अपन को ट्रेलर 2 के ब्रेकडाउन में ही मैंने आपको बताया था कि ट्रेलर के एक ग्लिम्स में अपन को होराइजन ऑर्गेनाइजेशन भी देखने को मिलता है, जहां पे ये कंपनी दुनिया भर के सबसे तेज तर्रार लोगों को एक साथ लाकर साइंस करवाती है, जिसमें कॉमिक्स में अलग अलग पहलुओं पे पीटर और morbius भी आ चुके हैं और एनिमेटेड सीरीज में तो अपन को राइनो भी इसमें नजर आता है। अपन के ठीक साल भर पुराने ट्रेलर में अपन को यहाँ पे सेम रेमी के spider-man दिखता है, लेकिन उसके ऊपर मर्डरर लिखा हुआ है। अब ध्यान दो, spider-man से नफरत लोग एमसीयू में ज्यादा करते हैं। फार फ्रॉम होम में मिस्टीरियो ने लोगों को ट्रिक कर दिया था कि उसने इस देवता मानुस आदमी को कैसे मार दिया, लेकिन इस बात को टोटली कैंसल आउट करते हुए डेली ब्यूगल का ये तर्क आता है क्योंकि morbius की यूनिवर्स में ये न्यूज तो वीडियो फॉर्म में है ही नहीं, तो अब अगर यहाँ पे मर्डरर है तो किस वजह से है? क्या कोई नया बवाल खड़ा कर दिया तुमने? ऊपर से टोबी वाला सूट अपन को देखने को मिलता है, इसको किसने फंसा दिया, या फिर ये है ही हरामी, कैसे बात मान लूं मैं तुम्हारी। फिर अपन को माइकल कीटन के कैरेक्टर के वल्चर के बारे में देखने को मिलता है, जो कि बिना किसी शक के एमसीयू का है, पर किंतु परंतु इनका नाम सुनने को नहीं मिला है, नहीं ना सुनने को मिला। ये फुटेज बहुत ही ज्यादा मजबूत प्रमाण बनती है कि morbius एमसीयू के यूनिवर्स में आ चुका है। लेकिन उसी के साथ साथ ये आंसर देके इसके बात को सिंपल करने की जगह इसे और कॉम्प्लिकेटेड बना देती है कि टूम जेल से निकला कैसे और ये morbius के साथ कैसे हुआ। कहीं ये वल्चर किसी और वल्चर का वेरिएंट तो नहीं, या फिर कीटन साहा इस morbius यूनिवर्स में किसी और कैरेक्टर को प्ले कर रहे हो, क्योंकि जेल में सिर्फ पीटर से ही नफरत करने वाले यही नहीं थे, स्कॉर्पियन भी तो था, ये तो इसे डायरेक्ट काट के फेंक देने की बात कर रहा था। लेकिन भाई वेनम 2 के पोस्ट से ये बात तो क्लियर हो जाती है कि spider-man की विलन्स एक यूनिवर्स से दूसरी यूनिवर्स में कूदने वाले हैं। अब जब ये बंदा अपने घर से अनजान किसी इलाके में होता है तो भाई केओस तो मचाएगा, वो पूरा हैरान परेशान होता है आदमी। लेकिन अभी morbius से पहले तो अपन को नो वे होम देखनी पड़ेगी और मैं होप करता हूं कि एमसीयू का ये नो वे होम कुछ सेंस बनाएगा, सारा बोझा morbius के ऊपर नहीं डाल देगा कि भाई गुरु ये तुम्हारा सोनी का ये spider-man यूनिवर्स है, तुम समझो, मैं क्यों समझाऊं। मैं कहता हूं तुम सब मिल बांट के काम करो, हमको मजा दो, पैसे हम देंगे, उस बात की टेंशन मत लेना। इसके अलावा तुम अपने ओपिनियंस बताओ, तुम इस कहानी को किस यूनिवर्स में किस तरीके से डेडिकेटेड तौर से देखते हो। भाई कंफ्यूजन तो बहुत है कि भाई अमेजिंग spider-man से है, रेमी से है, एमसीयू से है, morbius से है या वेनम वर्स से है। लेकिन यह बात तो श्योर है कि किसी ना किसी पॉइंट पे जब भाई ये सारे कैरेक्टर्स टॉम हॉलैंड के spider-man यूनिवर्स में जंप कर रहे हैं तो ये morbius भी वहां पे जंप करेगा। लेकिन यहाँ पे एक ट्रिक वाली बात यह भी है कि बाकी सारे छोटे साइड विलन्स का क्या हुआ, जैसे कि ब्लैक कैट हो गई, राइनो हो गया, वो भी आएंगे क्या? भाई बहुत ही बड़ी दुनिया है spider-man की। तुम क्या सोचते हो उसके बारे में मुझे कमेंट्स जरूर बताना कि तुम इन सारे कैरेक्टर्स को किस यूनिवर्स में देखना पसंद करोगे। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो देख के कहीं भी अच्छा लगा, खुशी या मजा आया तो लाइक मार दो इस वीडियो को। इस चैनल पे कहीं से भी नए आ गए हो तो सब्सक्राइब तो मार देना इस चैनल को, और अगर आपको वीडियो कुछ ज्यादा ही पसंद आ गई तो अपने दोस्तों शेयर कर देना। मेरे Instagram और ट्विटर हैंडल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और देखते रहिए pj explained. और वहां भूल गया यार।